नमस्कार दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आज आपको मेरा आवाज़ थोड़ा सा अलग लगता रहेगा, इसका रीज़न मेरा गला बैठा हुआ है, लेकिन फिर भी मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खास करके जो Electrical स्टूडेंट्स है या Electrical फील्ड में जो लोग काम करते हैं उनके लिए बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं पाँच फार्मूला बताऊंगा। ये पांच फॉर्मूला एनी स्टूडेंट्स या एनी Electrical काम वाले बंदे को आना ज़रूरी है, ठीक है, मतलब डेली यूज़ पे काम आना ज़रूरी है। तो चले वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, लेकिन याद रखिएगा वीडियो अगर पसंद आएगा ना तो अपने दोस्तों के साथ में लाइक और Share करना ना भूलिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहला है ओम्स लॉ। मुझे मालूम है कि ओम्स लॉ तो सभी को आता रहेगा, लेकिन फिर भी मैं एकदम थोड़ा सा हल्का सा उसका विवरण आपको दे देता हूँ। ओम्स लॉ में बेसिकली हम लोग ट्राइंगल से उसको याद रखते हैं, वी आई आर. अगर मैं वी को लेता हूँ तो उसका मतलब है आई इंटू आर, अगर मैं आर को लेता हूँ उसका मतलब है वी डिवाइड बाय आई, अगर मैं आई को ढूंढना चाहता हूँ उसका मतलब है V divide by R. V का मतलब यहाँ पे है वोल्टेज, आई का मतलब है करंट और आर का मतलब है रेजिस्टेंस। तो ये तीन चीज़ को जब भी ढूंढने, तीन में से कोई भी एक चीज़ जब भी ढूंढते हैं उसको हम लोग ओम्स लॉ के आधार पे समझते हैं। मान लो कि मैं यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ दे देता हूँ, वोल्टेज है 120, करंट है 20 और रेजिस्टेंस है 6। अगर इसके हिसाब से मुझे कुछ भी ढूंढना है अल्टरनेटिव में, जैसे कि मान लो कि मुझे ढूंढना है वी, मतलब वोल्टेज अगर ढूंढना है तो उसको बोलते हैं, अगर मुझे देखो यहाँ पे वोल्टेज अगर ढूंढना है तो उस पर हाथ रख देंगे तो I R यानी कि आई इंटू आर करेंगे। अगर आपको करंट ढूंढना है तो वी डिवाइड बाय आर करना पड़ेगा, अगर आपको रेजिस्टेंस ढूंढना है तो वी डिवाइड बाय आई करना पड़ेगा। इस तरीके से हम लोग जनरली ढूंढ सकते हैं। अगर मान लो कि वोल्टेज ढूंढना है, करंट है 20 और रेजिस्टेंस है 6, तो वोल्टेज हो जाएगा मेरा 120। इसी तरह से करंट ढूंढना है तो 120 जो कि वोल्टेज है, रेजिस्टेंस है 6, तो मुझे मिल जाएगा करंट जो कि है 20, जो कि यहाँ पे पहले ही आपको बता चुके हैं। इसी प्रकार से रेजिस्टेंस अगर आपको ढूंढना है तो 120 डिवाइड बाय 20 यानी कि हो जाएगा 6। तो इस तरह से बेसिक एकदम सिंपल कैलकुलेशन में आप ओम्स लॉ को समझ सकते हो। इसके बाद दूसरा जो फॉर्मूला है वो है वैट्स लॉ। वैट्स लॉ यानी कि जो जिसको हम लोग पावर का जो लॉ बोल सकते हैं, वो उसका भी ट्रायंगल ही रहता है, P divide by I into V। यहाँ पे P का मतलब होता है पावर यानी कि वैटेज, I का मतलब होता है करंट और V का मतलब होता है वोल्टेज। अगर मैं इसको ढूंढना चाहता हूँ तो भी सेम तरीके से देखो, P मतलब पावर ढूंढना है तो वोल्टेज इंटू करंट, ये देखो वोल्टेज इंटू करंट। अगर मुझे करंट ढूंढना है तो पावर डिवाइड बाय वोल्टेज, अगर मुझे वोल्टेज ढूंढना है तो पावर डिवाइड बाय करंट। अगर इसके आधार पे अगर मैं फॉर्मूला के ऊपर लिखूँ तो ये इसी प्रकार से होगा। सेम अगर मैं कैलकुलेशन करूँ, अगर मुझे पावर ढूंढना है तो 20 into one twenty is equal to two forty watts, ये पावर हो जाएगा।
करंट मुझे ढूंढना है तो 240 फोर्टी वाट्स डिवाइड बाय 120 तो इज इक्वल टू ट्वेंटी, यानी कि आपका करंट हो जाएगा। इसी तरह से वोल्टेज भी ढूंढ सकते हो, जैसे ओम्स लॉ में किया उसी तरह से वैट्स के लिए भी आप ढूंढ सकते हो, जिसको पावर का फॉर्मूला भी आप बोल सकते हो। तीसरा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तीसरा है वोल्टेज ड्रॉप। वोल्टेज ड्रॉप को समझने से पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में बहुत सारे कोर्सेज चालू कर दिए। Electronics के भी है, Electrical के भी है, computer hardware, laptop repairing, mobile repairing, AutoCAD, two D animation, three D animation, programming, robotics, बहुत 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 सारे कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करना ना तो मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का नाम है PlusPointTraining. ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए मेरा WhatsApp नंबर है, उसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं पूरी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो चले, तीसरा जो है वोल्टेज ड्रॉप। वोल्टेज ड्रॉप की अगर मैं बात करूं तो उसमें काफ़ी सारे फैक्टर्स जो कि वोल्टेज ड्रॉप के ऊपर निर्भर रहता है। सबसे पहला है कंडक्टिंग मटेरियल। कंडक्टिंग मटेरियल में मान लो कि कॉपर है या एल्यूमिनियम है, तो उसके ऊपर एक मेन पहले तो रहता है। उसके बाद में आता है कंडक्टिंग डायामीटर, वो कितने डायामीटर का है। उसके बाद में उसका लेंथ कितना है, टेम्परेचर कितना है, वातावरण में जिस वातावरण में लगा उसका टेम्परेचर कितना है, उसके करंट कैरिंग कैपेसिटी कितना है, या कितने चीज़ें लगी हुई है एक ही सर्किट में जहाँ पे ये कंडक्टर को लगा है। तो इतने सारे चीज़ें जो फैक्टर है उस पर डिपेंड करता है, लेकिन हम लोग टेंटेटिव हमें आइडिया मिल जाती है, हमारे जो फॉर्मूला है उसके आधार पर टेंटेटिव आइडिया मिल जाती है। फॉर्मूला जो है, अगर आपका सिंगल फेज है तो voltage drop is equals to two into Z into I into L divide by thousand, और थ्री फेज रहेगा तो voltage drop is equal to one point three, one point seven three कहाँ से आया, तो आपको अगर पाई थ्री करेंगे तो आपको ये आइडिया मिल जाएगा। ठीक है, इसका जो फिगर मिलता है अगर थ्री फेज के हिसाब से करेंगे थ्री फेज को तो वन पॉइंट सेवन थ्री आपको वैल्यू मिलेगी into Z into I into L divide by thousand. यहाँ पे जो Z है वो इम्पीडेंस ऑफ कंडक्टर है। इम्पीडेंस ऑफ कंडक्टर यानी क्या, ये देखो यहाँ पे मैंने बताया कि कॉपर है ना तो उसका इम्पीडेंस इतना रहता है वन पॉइंट टू नाइन, और एल्यूमिनियम है उसका इम्पीडेंस रहता है टू पॉइंट वन टू, ठीक है, इसके आसपास ये रहता है। तो जनरली अगर मैं इसके हिसाब से कैलकुलेशन करूँ तो यहाँ पे देखिए Z का मतलब होता है इम्पीडेंस ऑफ कंडक्टर, जो कि हंड्रेड फीट के थाउजेंड फीट के हिसाब से रहता है। लोड जो है वो हमारा करंट कैरिंग कैपेसिटी रहता है, लेंथ कितना वायर का उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, और हम लोग ने डिवाइड बाय थाउजेंड किया है क्योंकि डिवाइड बाय थाउजेंड जो है स्टैंडर्ड इम्पीडेंस जो हम मेजर किया जाता है वो थाउजेंड से ही किया जाता है, इसके लिए यहाँ पे डिवाइड बाय थाउजेंड किया हुआ है। ठीक है, बाकी आपको देखो बहुत सारे वीडियोस अगर देखेंगे ना इसमें आपको अजीब अजीब फिगर्स मिलेंगे, लेकिन ये जो है मैंने जांचा हुआ रखा हुआ है क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें मैटर करती है ना, इसे जांचा फॉर्मूला मैं आपको यूज़ करके बता रहा हूँ। चलो इसका यूज़ करके भी देखते हैं। मान लो ये सिंगल फेस का और ये थ्री फेस का है, और इसके ऊपर से अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे देखिए Z मतलब आपको इम्पीडेंस ऑफ द कॉपर यहाँ पे बताया, कॉपर का 1.29 है, करंट 20 है और लेंथ समझो 50 मीटर लिया और डिवाइड बाय थाउजेंड। अगर इसके हिसाब से कैलकुलेशन करें तो two five eight zero divide by thousand हो जाएगा, यानी वोल्टेज ड्रॉप मिलेगा लगभग 2.5 वोल्ट्स। इसी प्रकार से अगर मैं थ्री फेज की बात करूँ, 1.73 इंटू 2.12, एल्यूमिनियम यहाँ पे गिना हुआ है मैंने, एल्यूमिनियम का समझो वायर है, इंटू 20 यानी कि आपका एम्पियर है, और लेंथ जो है 50 डिवाइड बाय 1000, इसके हिसाब से होगा 3667.6 डिवाइड बाय 1000, यानी कि आपको लगभग वोल्टेज ड्रॉप मिलेगा 3.6 वोल्ट। ये अप्रॉक्सीमेट फिगर रहती है, लेकिन अगर आप कैलकुलेशन करेंगे तो लगभग इसी प्रकार से आपको मिलेगा, ठीक है। तो यह है वोल्टेज ड्रॉप। चौथा जो Important Formula है वो है series and parallel resistance. Series and parallel resistance की बात करूँ तो अगर आपका जो रेजिस्टेंस आपको इस तरीके से साइड बाय साइड लगे हुए रहते हैं उसको सीरीज बोलते हैं, और अप साइड डाउन लगे हुए रहेंगे तो पैरेलल बोलते हैं, ठीक है। तो इस दोनों में कैलकुलेशन करने का फॉर्मूला अलग अलग है। सीरीज में अगर करेंगे तो रेजिस्टेंस का total is equal to R one plus R two plus R three, यानी कि तीनों को प्लस कर दो तो उसका टोटल मिल जाएगा। लेकिन पैरेलल में दो फॉर्मूला है, एक फॉर्मूला ऐसा भी बोलता है कि R one into R two divide by R one plus R two, और दूसरा एक फॉर्मूला है जिसमें one divide by one raise to R one plus one raise to R two plus one raise to R three. तो ये दोनों को फॉर्मूला से कोई भी करो, कोई भी आपको सही आंसर मिलने वाला है। मैं आपको दोनों फॉर्मूला यूज़ करके बताऊंगा। मान लो कि यहाँ पे एक सीरीज़ का एग्जाम्पल दिया जिसमें 182 और 1 ओम्स लिखा गया है। तो अगर आपको टोटल रेजिस्टेंस ढूंढना है तो R one plus R two plus R three करेंगे तो 183 ओम्स आपको मिल जाएगा। कैलकुलेशन करके देख लेना। लेकिन ये जो आपको अभी जो दूसरा डायग्राम यहाँ पे दिखाया है सत्ताईस plus two two double zero plus fifteen, तो इसका आंसर क्या आता है ना, मुझे कमेंट में डाल के बताइए। ये सीरीज़ का आंसर वन करके डालिए कि सीरीज़ का आंसर ये आएगा, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं पैरेलल सर्किट की बात करूँ तो पैरेलल में जो फॉर्मूला मैंने बताया था पहला वाला कि R one into R two divide by R one plus R two, इस तरीके से करेंगे तो देखो टेन इंटू ट्वेंटी टू और टेन प्लस ट्वेंटी टू तो two two zero by thirty two is equal to six point eighty seven ohms. इस तरीके से आप कैलकुलेशन कर सकते हो। अगर मान लो कि तीन रेजिस्टेंस है और मैं ये फॉर्मूला यूज़ नहीं कर रहा, मैंने जो दूसरा फॉर्मूला था वन रेस टू वाला, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, one raise to ten ohms, one raise to ten ohms, one raise to thirty three ohms. इसका अगर कैलकुलेशन करेंगे तो इतना हो जाएगा, और पूरे को फिर वन से डिवाइड कर दो तो हो जाएगा फोर पॉइंट थर्टी फाइव ओम्स। तो इस तरीके से भी चलेगा। घर के लिए आपको और एक होमवर्क मैं दे देता हूँ। ये देखिए, ये आपको यहाँ पे फॉर्मूला दिख रहा है, इसका आप निकाल के मुझे कमेंट में डालें, दूसरा नंबर करके उसका आंसर मुझे कमेंट में दिखे, ठीक है। तो ये सीरीज और पैरेलल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है रेजिस्टेंस का ढूंढने के लिए। पांचवा जो है वो है हॉर्स पावर। इसमें भी थोड़े बहुत कंफ्यूजन रह गया क्योंकि इसमें बहुत सारे फॉर्मूलाज है, लेकिन जो हॉर्स पावर जो मैं बताने वाला एकदम सिंपल आपको करके बताने वाला हूँ। तो हॉर्स पावर में जैसे मैंने बताया कि काफ़ी सारी चीज़ों पे निर्भर रहता है। हम लोग अगर मैं बेसिक हॉर्स पावर की बात करूँ तो V into I into E F E into P F divide by seven four six, इस तरीके से जा सकते हैं। तो मैं आपको ये फॉर्मूला ही यूज़ करके बताऊंगा। यहाँ पे जो वी का मतलब होता है वोल्टेज, आई का मतलब होता है करंट, ई एफ ई का मतलब एफिशिएंसी, और पी एफ का मतलब है सेवन फोर पावर फैक्टर और divide by seven four six. ये एक, एक हॉर्स पावर का मतलब है होता है लगभग सेवन फोर सिक्स वैट, इसलिए यहाँ पे divide by seven four six यानी कि एक वैट के हिसाब से यहाँ पे गिना हुआ है, ठीक है। वैसे अगर थ्री फेज रहेगा तो आपको यहाँ पे into one point seven three two लेने का, क्योंकि एक थ्री का पाई करेंगे तो यही आएगा, ठीक है। तो इसके हिसाब से अगर मैं कैलकुलेशन करूँ, मान लो कि वोल्टेज 240 है, फिर करंट है 20 एम्पियर का, एफिशिएंसी, यहाँ पे एफिशिएंसी की बात क्या होती है, हर मोटर की खुद की एक एफिशिएंसी रहती है। मान लो कि एक मोटर हो गई जो मतलब एक किर्लोस्कर कंपनी का एक मोटर लेकर आया, तो ज़रूरी नहीं कि हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट रहेगा और नब्बे रहेगा या अस्सी रहेगा या सत्तर परसेंट एफिशिएंसी रहेगा। तो मैंने ऐसे गिना है कि अस्सी परसेंट है, तो अस्सी परसेंट के हिसाब से होता है zero point eight zero. Power factor आपके हर एक के घर पे अलग रहता है, तो वो आपको मीटर में दिखाई देता है, जो इलेक्ट्रिक मीटर रहता है तो उसका रहेगा, समझो मैंने 0.7 गिना हुआ है, डिवाइड बाय 746 करेंगे तो लगभग two six eight eight divide by seven four six, तो आपका एचपी मिल जाएगा 3.6 एचपी का यहाँ पे मोटर है। इसी प्रकार से अगर थ्री फेज में कैलकुलेशन करो तो वही सेम फॉर्मूला यूज़ किया, लेकिन यहाँ पे एफिशिएंसी मैंने 90 गिना हुआ है और पावर फैक्टर मैंने 0.8 गिना हुआ है। इसके हिसाब से अगर मैं एचपी को डिवाइड करके आपको बताऊँ तो लगभग 8 एचपी जो पावर लग जाएगा यहाँ पे। तो इस तरीके से आप ये जो पांच फॉर्मूला मैंने बताया कौन से कौन से हो गए, सबसे पहले ओम्स लॉ हो गया, दूसरा है वैट हो गया, फिर सीरीज पैरेलल हो गया, फिर एचपी का हो गया और वोल्टेज ड्रॉप हो गया। ये पांच फॉर्मूला अगर आप यूज़ करोगे डेली लाइफ में याद रखोगे ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी मददगार साबित होगा आपको, और ये मालूम होना ही चाहिए, पांच फॉर्मूला तो आपको आना ही चाहिए एनी हाउ, ठीक है। आई होप कि दोस्तों ये वीडियो पसंद आया रहेगा आपको। याद रखिएगा मेरा गला बैठा हुआ तो शायद आवाज़ आपको थोड़ा सा चेंज सुनाई देगा, उसके लिए खाली बैर कर देना। लेकिन ऑनलाइन में हम लोग ने बहुत सारे कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का नाम है PlusPointTraining, जो कि गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए मेरा WhatsApp नंबर है, इस पर मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए, मैं पूरी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजा दूंगा। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और Share करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ में। याद रखिएगा अगर आप नए हैं ना चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोज़ आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.